आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है क्लास में आप यूटूब के सर्च मापते हो फिर आपको स्वार्स डील सब कुछ रिकमेंड होने रगते हैं क्योंकि मैंने बोला ना कि आप 10 पंद्रों कोपी भर जाएगा कितना रिवाइस कर पाऊए तो रिमीजन का बेस्ट उने की फॉर्मूला सीथ बनाए उसको जहां भी चलते जा रहे हैं पढ़ लिया और बैठे हुए पढ़ लिया खाना खारे में अलेवन दुने जाते हैं तो अगर आप 10 पंद्रों और आप 11 पंद्रों करें हो तो आपके लिए कौन से डूस और कौन से डॉन होंगे तो जो भी बच्चे अभी 10 में हैं और 11 में स्टार्ट करना चाहरें तो सबसे पहले तुम्हें यह बता दो कि आपको जड्स नहीं करना बेस्ट उन यो पास्ट एक 11 भी खराब जाएगा और उस बेसिस पे वो मैट्स बायों में भी बहुत जादा कंक्यूज रहते हैं तो मेरा सबसे पहला यही है कि आपको जड्स नहीं करना है हो सकता आप स्कूल के टॉपर रहे हो हो सकता आप स्कूल के टॉपर नहीं रहे हो जो 11 थे मों बिल्कुल एक स्टाइट होगा आपके लिए तो सबसे पहले आपको माई में यह है दूसरा यह तो ज नेगेटिव में भी जा सकता है किसी किसी सब्जक्ट में तो आपको यह mentally prepared रहना पड़ेगा कि marks जो element में आएगा वो drastic change होगा and it doesn't depend on the 10th के marks तो सबसे पहली बात यह कि हो सकता है कि coaching वगरा मगर आप involved होते हो तो आपके marks नेगेटिव में भी जा सकते हैं अब जो भी बचे 10th से 11th में move करेगा या तो वो किसी coaching में जाएगा या तो हो सकता है कि किसी आप online platform में जाओ और दोनों ही mode में अगर आप online भी पढ़ रहे हो तो आपको notes बनाना बहुत ज़लूगी है अगर आप classroom में भी पढ़ रहे हो तो उसका most important thing होता है that is notes तो आपको notes बहुत ही अच्छे तरीके से बनाना होता है और उसमें जो सबसी important चीज़ होता है कि आपको attempt करना होता है attempt करने की क्या फाइदा हो सकता है कि अगर हम notes को attempt करेंगे तो हमें अपनी गलती पता चल जाएगी कि यहां पर मैं गलत कर सकता हूँ तो जो हम DPP बनाएंगे तो जो DPP 45 मिनिट का होगा वही DPP हमसे 15 मिनिट में बन जाएगा क्योंकि हमें पता होगी कि कहां पर गलती कर सकते हैं और हमारा तुरंत rectification हो जाएगा तो DPP मतलब notes attempt करना बहुत ज़्यादा जरूरी है और notes को बनाना भी जरूरी है क्योंकि जब आप 2 साल का preparation करोगे तो लगब लाखों में questions करोगे और 2-3 copies भर जाएगी और 4-5 copies भी भर जाएगी तो उनको revise करना उतना ज़्यादा efficient नहीं होताएगा लेकिन हम star mark अगर seat बगर में star लगाके रखेंगे तो वो हमारे लिए end moment में revise करना बहुत ज़्यादा असान हो जाएगा तो इसलिए notes की काफी ज़्यादा आहिमियत हो जाती है उसके बाद मैंने लिखना था कि syllabus का difference बड़ा हो जाता है और जो taste का pattern होता है हमें बिल्कुल भी पता नहीं होता है कि question क्या है अगर आप new हो तो मैं आपको बता दू कि यह advance में तो कोई भी question आपको देखा हुआ बिल्कुल भी नहीं मिलेगा तो यह आपके लिए syllabus पूरा समंदर की तरह हो जागा जिसमें आपक जो mark कराया और हमने वो पढ़ा और उससे हमारा पूरा का पूरा rectification पे based होता था लेकिन जो 11 थे पूरा का पूरा IQ based होगा आपको concept सिखा दिया जाएगा लेकिन उसको apply करना कैसे हैं वो आपको खुद का IQ लगा के करना पड़ेगा और वो तब ही आप आएगा जो practice करेंगे जब हम एक type के questions को बहुत बार attempt करेंगे तो हमें अपने आप पता चल जाएगा कि किस question को हमें कैसे attempt करना होता है तो यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको यह पता होना चाहिए कि rectification से नहीं होगा थोड़ा बहुत rectification जो आप use कर सकते हो that is only for inorganic chemistry and nothing other for that उसके यह आपको study 15 hours मुदब coaching में अगर 5-6 hours है तो उसके हट करके 8 hours के study आपको बहुत ज़्यादा ज़रू में बहुते ही तो study hours भी आपकी बढ़ेगी और study hours में quantitative से ज़्यादा important है कि qualitative study हो मतलब जितना देर भी पढ़ें उसमें output कितना आ रहा है कि ज़्यादा इंपोर्टेंट हमें find out करना पड़ेगा कि एक कम से पढ़ा और उससे 1000 टाइप के भी question बनाए जा सकते हैं और वो उसमें हम सक्षम तभी हो पाएंगे जब हम उसके application part को समझेंगे और application part physics में और maths में यह ज्यादा use होगा तो इसका भी आपको make up करके रखना पड़ेगा कि application part is very very important distractions की बात करूं तो टें तक हम जोकि घर में राते हैं और school वगरा हम भी पर आते हैं तो दोस्त वगरा से बात करते रहते हैं तो उतना फर्क पड़ता नहीं है लेकिन जब हम 11 में आते हैं तो अचानक से ग्रास्टिक चींज आता है और अगर आप को पूर्टा वगरा सहर में आते हो तो फिर आपको स्वार्स डील सब कुछ रिकमेंड होने लगते हैं तो डिस्ट्रेक्शन्स आरा मेजर कंसर्ण यह सब करने के लिए आपके पास कॉलेज का बहुत ज्यादा टाइम रहेगा आपको इसके लिए काफी ज्यादा टाइम यह तो आपको इसके लिए बिल्कुल भी परिसान नहीं होना है तो अभी के लिए तो आपको डिस्ट्रेक्शन्स कट करना है क्योंकि होता क्या है जब हम क्लास में कुछ भी पढ़ने के लिए जाते हैं नेक्स जे और मागलो मैंने कुल मुवी देख ली कुछ भी देख ली तो वह माईल में हमारा घूमता रहता है जब हो क्लास करने के लिए जाते हैं तो वह चीज बैक ओप दमाइल चलता रहता है तो यूँ आप टू कर दिस्ट्रेक्शन्स ऐस फार एस पॉसिबल उसके बाद क्लास बंक नहीं करनी है आपने हमेसा सुन लखा होगा टेंत में नाइनत में बच्चे यूटूब पर आप कर दिस्ट्रेक्शन लिंक रहता है तो बहुत जाद हुँ चाहेगा है तो यह द्यान रखना है कि BAC się No रिविजन का मैंने अल्रेडी बता रहा है रिविजन आप डिली बेसिस पर भी कर सकते हैं कि जो प्लास में पढ़ाया गया उसको रिवाइस कर लिया फिर बीपली बेसिस पर आपके संडेश को जो छुटती लगती है और फिर आपके मंतली बेसिस पर भी एक रिविजन होना और फिर जेई में जेई एडवांस से पहले तो भूना ही चाहिए और नीट के प्रिपरेशन कर रहे हो तो एक्जाम से नीट गूजी से पहले आपको रिविजन के लिए भी टाइम लिकारना परेगा आओ टेस्ट का और इसिस टेस्ट को कुई दीता है टीक है अगर दस लाग बच्चे ने पंदरालाग बच्चे तो test हर को यह देता है लेकिन only 2-3% people are there who analyze the test paper और जो test paper हमें ही सिखाता है क्योंकि हमें जो आता है वो हमें क्या नहीं आता है यह हमें test paper से ही पता चलता है और अगर हमें यह पता चलेगा कि हमें क्या नहीं आता है, तभी तो हमें पता चलेगा कि क्या हमें और सीखना है, तो test paper आधर टून्स और अगर आप coaching program करते हो तो आपके part test होंगे, वो खाफी असान होते हैं, लेकिन वो जाता नहीं सिखा पाते हैं, लेकिन जो cumulative test होते हैं, वो आपको जाला सिखाते हैं, और test paper की तो बात आप दूर रहने, तो आपका जो DPP हो, वो भी test pattern पे बनाया जाता है, तो आप DPP के थूरू बहुत कुछ सीख सकते हैं, तो ये analyze करना बहुत जलूरी होता है, कि हमने गलती क्या करें, silly mistakes अभूइड करना है, तो अगर अभी स कि मेरे पास कितने formula sheet उस time के भी थे, और आज भी मुझे जवरत पर रहा है, तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से जो हम उस time के काम करते हैं, वो हमें कहीं न कहीं काम देता ही देता है, क्योंकि मैंने बोला ना कि आप 10 पंदरों को पी भर जाएगा, कितना revise कर पाऊगे, त उसको जहां भी चलते का रहे हैं, पढ़ लिया, ओटो में बैठे हुए पढ़ लिया, खाना खा रहे है, मैस में खाना खा रहे है, पढ़ लिया, तो formula sheet सार वो एक तरीके से आइना होता है, पूरा का पूरा चेप्टर का, कि उसको दस मिनट के अंदर, पांच मिनट के या इदराबाद में जाएंगे, पढ़ने के लिए, यह हो, अगर उनलाइन में हो, तब तो homesickness उतरा आएगा नहीं आपको, लेकिन अगर ओफलाइन में हो, तो 11th के जो बच्चे होते हैं, वो टेन तक घर में रहने का आदात होता है, पैंपरिंग का आदात होता है, मुमी पापा के पास रहने का आदात होता है, लेकिन जब आप 11th में जाते हो, तो आप अचानक से homesickness, एक दो महीन अगर आपके homesickness में ही निकल गए, तो आपका backlog प्रियेट होगा, और फिर उसको overcome करना आपके लिए बहुत जादा मुस्किन हो जाएगा, तो यह तो तो ते वीडियो देख रहे हैं, अब April मत आ चुका है, and I hope कि आपने या तो किसी भी online में आपने सोचा होगा, कि online platform पे जाना है, या फिर आपने किसी भी coaching में जाने का सोचा होगा, इस पर मैंने एक वीडियो बना रखा है, कि online लेना है या offline लेना है, उसको मैं attach कर दूँगा, और आप चूज कर सकते हो, और च्वाइस आपको लेना है, इस पर 11 से रिगानी और भी वीडियो बनेंगे, तो I hope कि मैंने इस वीडियो के सब कुछ कवर कर लिया है, बस यही मेरा कहना है कि day 1 और जो last day होगा, जेए के बिच का, वो बिलकुल exactly same होना चाहिए, जो हमारा day 1 हो, और जेए के पहलें का जो last day हो, वो अगर बराबर रहा, अगर consistency same रहा, अगर जो मैंने बताया, अगर आप follow करेंगे, तो definitely आपका जेए में अच्छा राइंग दूलेगा, तो अगर चैनल पे नई हो और 11th, 12th और college reviews, से रिगाडिंग आपको वीडियो चाहिए, तो चैनल अगर नहीं हो, तो please subscribe कर दिना, thank you.